नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी लोग देख रहे होंगे कि हम लोग सम-सामयिकी घटना चक्र के बारे में बात कर रहे हैं और ये पुस्तक आपके लिए कितनी महत्वपूर्ण रहती है ये सभी आप लोग अगर जानते होंगे, अगर आपने अपनी परीक्षाओं के पुराने क्वेश्चंस पेपर देखे होंगे। और मुझे लगता है कि आप देखिए किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सभी में करंट अफेयर्स से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और अच्छी खासी संख्या में भी पूछे जाते हैं। फिर चाहे आप लोग सिविल सर्विस की बात कर लीजिए, स्टेट PCS की बात कर लीजिए। और जब मैं स्टेट PCS कहता हूँ ना, तो इसमें आप जो स्टेट में PCS एग्जाम होते हैं, चाहे वो आपका उत्तर प्रदेश का हो, बिहार का हो, मध्य प्रदेश का हो, छत्तीसगढ़ का हो, राजस्थान का हो, उत्तराखंड का हो, सभी आपके शामिल हो जाते हैं। और वन डे एग्जाम कहते हैं स्टेट लेवल के, तो आप देखते हैं शिक्षक भर्ती हो गई, आपका दरोगा, आप देखते हैं एसआई, पुलिस, इस तरह के तमाम एग्जाम होते हैं। सेंट्रल पर भी आप देखते हैं तमाम एग्जाम होते हैं, SSC, bank, railway, समझ रहे हैं। तो सभी के लिए महत्वपूर्ण रहने वाली है सभी क्लासें। और आप लोगों ने देखा होगा कि लास्ट क्लास में हम लोगों ने आपका जो राष्ट्रीय परिदृश्य है इस पर बात की हुई थी और इस पर विस्तार से बात की हुई है, तो उस क्लास को आप लोग देख लीजिएगा। और सम-सामयिकी घटना चक्र 2022 के नाम से आपकी प्लेलिस्ट सूची है और इसमें पूरा आपका एक साल का करंट अफेयर्स आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। आज हमें क्या बात करनी है? आज हमें बात करनी है विधिक परिदृश्य देखना है और एक बड़ा टॉपिक है, लेकिन कोशिश रहेगी कि एक ही क्लास में पूरा कंप्लीट करवा दिया जाए। इसमें हम लोग रक्षा अधिकरण प्रक्रिया अधिग्रहण प्रक्रिया 2020 में संशोधन हुआ है उस पर बात करेंगे। निधि नियम 2014 के बारे में बात करेंगे। दिल्ली नगर निगम संशोधन 2022 को भी देखेंगे। दंड प्रक्रिया शनाख्त अधिनियम 2022 पर भी बात करेंगे। संविधान अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति आदेश संशोधन अधिनियम 2022 पर बात करेंगे। संविधान अनुसूचित जनजाति आदेश संशोधन अधिनियम 2022 को देखेंगे हम लोग। और फिर हम लोग संविधान अनुसूचित जातियां एवं अनुसूचित जनजातियां आदेश से दूसरा संशोधन विधेयक 2022 पर बात करेंगे। निर्वाचन विधि संशोधन अधिनियम 2021 को भी देखेंगे। स्वापक औषधि और मन प्रभावी संशोधन अधिनियम 2021 को देखेंगे। उच्च न्यायालय को और सर्वोच्च न्यायालय न्यायाधीश वेतन एवं सेवा शर्तें संशोधन अधिनियम 2021 को देखेंगे। बांध सुरक्षा अधिनियम 2021 पर बात करेंगे। कृषि विधि निरसन अधिनियम 2021 को देखेंगे। केंद्रीय सतर्कता आयोग संशोधन अधिनियम 2021 पर भी बात करेंगे। डॉन नियम 2021 को देखेंगे। पेटेंट संशोधन नियम 2021 पर बात करेंगे। इतने आप सभी टॉपिक पर हम लोग बात करेंगे इस आज की इस क्लास में, ठीक है।
तो सबसे पहले हम लोग रक्षा अधिग्रहण प्रक्रिया 2020 पर बात कर लेते हैं। इसमें क्या संशोधन हुआ है और ये क्या कह रहा है। रक्षा क्षेत्र में मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देने हेतु 25 अप्रैल 2022 को रक्षा अधिग्रहण प्रक्रिया 2020 में संशोधन किया गया है और इस संशोधन से पहले घरेलू उद्योग को 100 करोड़ रुपए से अधिक की लागत के अधिग्रहण के लिए integrative pact pact bank guarantee नहीं देनी होगी और घरेलू उद्योग पर वित्तीय बोझ को कम करने हेतु यह आईपी बीजी छूट वित्त मंत्रालय की सिफारिश पर है और आईपी बीजी की बजाय 100 करोड़ रुपए से अधिक के सभी अधिग्रहण मामलों के लिए बयाना राशि जमा को सुरक्षित सुरक्षा राशि के रूप में लिया जाएगा। और रक्षा अधिग्रहण 2020 की इनोवेशन फॉर डिफरेंस एक्सीलेंस पद्धति के तहत खरीद प्रक्रिया को सरल बनाया गया है और इसके साथ ही सरलीकरण के साथ ए एन माफ करिए ए ओ एन के अनुदान से अनुबंध पर हस्ताक्षर करने में लगने वाला समय घटकर 22 सप्ताह हो गया है। मेक सेकंड प्रक्रिया के समय सीमा को मौजूदा कुल समय अवधि 122 से 180 सप्ताह से घटाकर 101 से 109 सप्ताह कर दिया गया है। तो अगर इस तरह का कोई संशोधन होता है, कोई अधिनियम आता है, तो उसके बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोग रखा करिएगा, इनसे भी क्वेश्चंस पूछ लेता है। फिर आपका निधि नियम है 2014। तो 20 अप्रैल 2022 को कॉरपोरेट मामलों के मंत्रालय ने निधि कंपनियों को नियंत्रित करने वाली निधि नियम 2014 में संशोधन किया है और जिसके तहत निधियों के रूप में कार्य करने की इच्छुक सार्वजनिक कंपनियां को जमा स्वीकार करना शुरू करने से पहले केंद्र सरकार से पूर्व घोषणा पत्र प्राप्त करना अनिवार्य होगा। और निधि कंपनियां गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियां हैं, जिन्हें आप लोग शॉर्ट में एन बी एफ सी भी कहते हैं। इन कंपनियों का मुख्य व्यवसाय उधार लेना और अपने सदस्यों के बीच पैसा उधार देना है। और इसके अतिरिक्त 10 लाख रुपए की शेयर पूंजी के साथ निधि कंपनी के रूप में गठित फर्म को खुद को निधि घोषित करने के लिए न्यूनतम 200 की सदस्यता के साथ N D H form four form के जरिए आवेदन करना होगा। क्या करना होगा? आवेदन करना होगा। और आप देखेंगे कि ऐसी कंपनियों का शुद्ध स्वामित्व वाला कोष गठन के 120 दिन के अंदर 20 लाख रुपए होना चाहिए। और समय पर निपटान के लिए संशोधित नियमों में यह भी प्रावधान किया गया है कि यदि एन डी एच फोर फॉर्म में कंपनियों द्वारा आवेदन प्राप्त होने के 45 दिनों के भीतर केंद्र सरकार द्वारा कोई निर्णय नहीं दिया जाता तो मंजूरी को स्वीकृति स्वीकृत माना जाएगा। और यह उन कंपनियों पर लागू होगा जो निधि संशोधन नियम 2022 के बाद नियमित होंगी। और याद रहे कि कंपनी अधिनियम 1956 के तहत एक निधि या म्यूचुअल बेनिफिट सोसाइटी का अर्थ एक ऐसी कंपनी से है जिसे केंद्र सरकार ने अधिसूचना द्वारा आधिकारिक राजपत्र में निधि या म्यूचुअल बेनिफिट सोसाइटी घोषित किया है। फिर है दिल्ली नगर निगम संशोधन अधिनियम 2022, ये भी काफ़ी चर्चा में रहा था और इसका काफ़ी विरोध भी किया गया था कई पार्टियों के द्वारा। दिल्ली नगर निगम संशोधन विधेयक 2022 ये 30 मार्च 2022 को लोकसभा और 5 अप्रैल 2022 को राज्यसभा में पारित किया गया और 18 अप्रैल 2022 को राष्ट्रपति की सहमति के साथ ही यह अधिनियम बन गया है। आप सभी जानते हैं कि देखिए कोई भी अधिनियम बनता है, कानून बनता है, उसकी एक प्रक्रिया होती है। कोई प्रस्ताव राज्यसभा लोकसभा में आता है तो उसे विधेयक कहते हैं और जैसे ही आप देखते हैं कि वो राष्ट्र राज्यसभा लोकसभा से पास होकर राष्ट्रपति की सहमति मिलती है, हस्ताक्षर होते हैं राष्ट्रपति साहब के, वो कानून बन जाता है, अधिनियम बन जाता है। अधिनियम दिल्ली नगर निगम अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन में संशोधन करता है और याद रही उन्नीस सौ सत्तावन के अधिनियम को वर्ष 2011 में दिल्ली विधानसभा में संशोधित भी किया गया था और उपयुक्त संशोधन के तहत दिल्ली नगर निगम को तीन हिस्सों, उत्तरी दिल्ली, दक्षिणी दिल्ली, पूर्वी दिल्ली में बांटा गया था। ये पहले की बात हो रही है। और अधिनियम 2022 तीनों निगमों को एकजुट कर, करता है और जिसे दिल्ली नगर निगम नाम दिया गया, जो अलग तीन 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 थी ना, उन्हें एक कर दिया गया। अधिनियम 2022 निम्नलिखित प्रमुख मामलों में फैसला सुनाने का अधिकार दिल्ली सरकार के से हस्तांतरित कर केंद्र सरकार को सौंपता है। पार्षदों की संकुल संकुल और अनुसूचित जाति के सदस्यों हेतु आरक्षित सीटों की संख्या, निगम के क्षेत्र को जॉन्स और वार्ड, ये आप देखेंगे वो वार्ड्स में बांटना और वार्ड्स में आप देखें का परिसीमन करना। और एक और बात आप लोग जान लीजिए, देखिए जो क्या है ना कि आप सभी जानते हैं कि दिल्ली सरकार में जो विधानसभा है, समझ रहे हैं, वो चुनी हुई है, दिल्ली में मुख्यमंत्री भी होता है और इसीलिए आप देखिए केंद्र सरकार में और दिल्ली सरकार में हमेशा तनातनी चलती रहती है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अधिकतर जैसे पुलिस व्यवस्था को देख लीजिए, ये किसके अंडर में है, केंद्र सरकार के अंडर में है। और आप देखिए कि यहाँ उपराज्यपाल जो बने थे ना, उपराज्यपाल की जो नियुक्ति होती है ना, उसकी शक्ति आप सोचिए कि बाकी राज्यपालों से अधिक होती है बाकी राज्यों की तुलना में। और आप सभी जानते हैं कि देखिए उपराज्यपाल जनता के प्रति जवाबदेही तो होता नहीं है, उसकी तो नियुक्ति होती है, मुख्यमंत्री उसके विधायक जनता के प्रति जवाबदेही होते हैं। लेकिन आप देखें कि दिल्ली में हस्तक्षेप होता रहता है, सुप्रीम कोर्ट मामला जाता रहता है। चलिए तो इसके बारे में एक सामान्य जानकारी रखिएगा। इसके साथ ही निगम में सीटों की कुल संख्या 250 से अधिक ना होने का प्रावधान है और अधिनियम स्थानीय निकायों के निदेशक निदेशक के प्रावधान को भी हटाता है। दंड प्रक्रिया शनाख्त अधिनियम 2022 को देख लीजिए। दंड प्रक्रिया शनाख्त विधेयक 2022 4 अप्रैल 2022 को लोकसभा में द्वारा और 6 अप्रैल 2022 को राज्यसभा द्वारा पारित किया गया। 18 अप्रैल 2022 को इसे राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त हो गई है। यह अधिनियम बंदी की शनाख्त अधिनियम 1920 का स्थान लेता है। और आप सभी जानते हैं कि अभी भी हमारे देश में कई ऐसे कानून हैं जो अंग्रेजों के समय बनाए गए थे, आज़ादी के पहले बनाए गए थे, वो भी आज हमारे लागू हैं। तो आप समझिए कि उनने अपने हिसाब से बनाए हुए थे, अंग्रेजों ने अपने हित साधने थे, अपना स्वार्थ था उनका। 1920 का अधिनियम और परिवर्तित वर्ष 2022 का अधिनियम कैसे डाटा जमा किया जा सकता है, उंगलियों के निशान एवं पैर के छाप शामिल हैं। 2019 की बात हो रही है। इसमें हथेलियों की छाप, आयरिस और रेटिना स्कैन, दस्तखत और लेखन, बायोलॉजिकल सैंपल, खून से सीमन, बाल एवं उनका विश्लेषण, उंगलियों के निशान, पैर के छाप और फोटोग्राफ शामिल हैं।
और किन व्यक्तियों के डाटा जमा किए जा सकते हैं तो 1920 का कहता है एक या उससे अधिक वर्ष के कठोर कारावास के दंडनीय अपराध के लिए दोषी ठहराए गए या गिरफ्तार किए गए व्यक्ति के। और ये अभी जो नया आया हुआ है ये कहता है अपराधी या किसी मामले में गिरफ्तार व्यक्ति, हालांकि सिर्फ ऐसे व्यक्ति से ही जबरदस्ती बायोलॉजिकल सैंपल किए जा सकते हैं जिसने किसी महिला या बच्चे के साथ अपराध किया हो, या फिर ऐसा कोई अपराध जिसमें न्यूनतम सात वर्ष की सजा हो। और इसमें बीस में कहता है ऐसे व्यक्ति जिन्हें अच्छा व्यवहार करने या शांति बनाए रखने के लिए सिक्योरिटी जमा कराने का आदेश दिया गया हो, मजिस्ट्रेट आपराधिक जांच में मदद के लिए किसी गिरफ्तार के डाटा लेने के आदेश दे सकता है। और इसमें नए में कहता है किसी निवारक निरोधक कानून के अंतर्गत हिरासत में लिया गया व्यक्ति, तो ये भी याद रखिएगा। एक राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो एनसीआरबी आंकड़े बनाए रखने हेतु केंद्रीय एजेंसी होगी। एनसीआरबी आंकड़े डाटा को कानून प्रवर्तन एजेंसियों के साथ साझा करेगी और एकत्रित किए गए डाटा को पचहत्तर वर्षों तक डिजिटल या इलेक्ट्रॉनिक रूप में रखा जाएगा। अगर आप देखिए इसका अगर अच्छी तरह से प्रयोग होगा तो हकीकत बात है कि लाभ मिलेंगे, और इसका अगर दुरुपयोग होना होना शुरू हुआ तो आप सभी जानते हैं क्या स्थिति रहेगी, क्या स्थिति रहेगी। अब बात करते हैं, आप देखेंगे संविधान अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति आदेश संशोधन अधिनियम 2022 को। संविधान अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति आदेश संशोधन विधेयक विधेयक 2022 को अब विधेयक 2022 को 30 मार्च 2022 को राज्यसभा द्वारा और 5 अप्रैल 2022 को लोकसभा द्वारा पारित किया गया। 8 अप्रैल 2022 को राष्ट्रपति की मंजूरी के पश्चात इस विधेयक को अधिनियम के रूप में अधिसूचित किया गया है। यह अधिनियम लिखित लिख, निम्नलिखित में संशोधन करता है। संविधान अनुच्छेद अनुसूचित जातियां आदेश 1950 एससी आदेश, संविधान अनुसूचित जनजातियां आदेश 1950 ए एस टी एस सी आदेश है एस टी आदेश। और अधिनियम के तहत झारखंड की एससी सूची में भोगवा भोक्ता समुदाय को निकालकर राज्य की एसटी सूची में शामिल किया गया है। इसके साथ ही झारखंड में एससी सूची में कुछ समुदाय को शामिल करने हेतु एसटी आदेश की अनुसूची में संशोधन करता है। ये समुदाय देशवारी, गंजू, दौलतबंदी, द्वालबंद, पटबंदी, राउत, माजिया, खैरी खैरी और तमरिया और पुरान हैं, इसमें शामिल हैं। संविधान अनुसूचित जाति आदेश संशोधन अधिनियम 2022, ये संविधान अनुसूचित जनजाति आदेश संशोधन विधेयक 2022 28 मार्च 2022 को लोकसभा और 6 अप्रैल 2022 को राज्यसभा द्वारा पारित किया गया। 18 अप्रैल 2022 को राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त हो गई। अधिनियम 2022 संविधान अनुसूचित जनजाति आदेश 1950 में संशोधन करता है। संविधान के अनुसूचित संविधान अनुसूचित जनजाति आदेश 1950 विभिन्न राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों में अनुसूचित जनजातियों और आदिवासी समुदायों को निर्दिष्ट करता है। नवीनतम अधिनियम वर्ष 1950 के आदेश की अनुसूची भाग अनुसूची के भाग 15 में संशोधन किया गया है और भाग 15 त्रिपुरा में अनुसूचित जातियों को निर्दिष्ट करता है। और नवीकरणीय नवीनतम अधिनियम द्वारा त्रिपुरा में अनुसूचित जातियों की सूची में कुकी जनजाति की उपजाति के रूप में दारलोंग समुदाय को शामिल किया गया है।
और आप देखेंगे संविधान अनुसूचित जातियां और अनुसूचित जनजातियां आदेश दूसरा संशोधन विधेयक 2022, तो इसके बारे में एक सामान्य जानकारी सभी को अलग अलग याद रखिएगा, फिर आप लोग कंफ्यूज हो जाएं। संविधान अनुसूचित जातियां अनुसूचित जनजातियां आदेश दूसरा संशोधन विधेयक 2022 को 1 अप्रैल 2022 को लोकसभा से पारित कर दिया गया है। और यह विधेयक संविधान अनुसूचित जनजातियां उत्तर प्रदेश आदेश उन्नीस सौ सड़सठ एस टी आदेश और संविधान अनुसूचित जातियां आदेश 1950 एससी आदेश में उत्तर प्रदेश से संबंधित प्रावधान में संशोधन करता है। विधेयक अनुसूचित जाति आदेश में संशोधन करता है और निम्नलिखित चार जिलों में गोंड समुदाय को एससी सूची में हटाया जा सके: चंदौली, कुशीनगर, संत कबीर नगर, संत रविदास नगर। विधेयक इन चार जिलों में गोंड समुदाय को अनुसूचित जनजाति के तौर पर मान्यता देने हेतु एसटी आदेश में संशोधन करता है। फिर आप देखेंगे निर्वाचन विधि संशोधन अधिनियम 2022, माफ करिए 2021, निर्वाचन विधि या चुनाव कानून संशोधन विधेयक 2021 20 दिसंबर 2021 को लोकसभा द्वारा और 21 दिसंबर 2021 को राज्यसभा द्वारा पारित किया गया और 29 दिसंबर 2021 को राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त हो गई। इसमें इस अधिनियम के जरिए जनप्रतिनिधि अधिनियम 1950 और जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे में संशोधन किया गया है। अधिनियम 2021 का उद्देश्य आधार को वोटर आईडी से जोड़ने के माध्यम से दोहरे नामांकन के खतरे को रोकना है। इसके साथ पत्नी शब्द को पति पत्नी से संशोधित किया गया है ताकि इसको लिंग तटस्थता बनाया जा सके। अधिनियम 2021 के तहत 18 वर्ष की आयु मत देने के लिए पात्र पार कर चुके युवा को एक कैलेंडर वर्ष में चार बार 1 जनवरी, 1 अप्रैल, 1 जुलाई, 1 अक्टूबर अपना नामांकन कराने का मौका मिलेगा, जो पहले सिर्फ वर्ष में एक बार 1 जनवरी होगा करता था। स्वापक औषधि और मना मना प्रभावी संशोधन अधिनियम 2021, स्वापक औषधि और मन प्रभावी संशोधन विधेयक 2021 को 13 दिसंबर 2021 को लोक लोक लोकसभा और आप देखेंगे लोकसभा से और 20 दिसंबर 2021 को राज्यसभा से पारित किया गया। 29 दिसंबर 2021 को राष्ट्रपति की स्वीकृति पश्चात यह विधेयक अधिनियम बना है। अधिनियम 2021 एनडीपीएस अधिनियम 1985 में संशोधन करता है। अधिनियम स्वापक औषधि और मना प्रभावी संशोधन अध्यादेश 2021 का स्थान लेगा। आप सभी जानते हैं कि जब देखिए लोकसभा राज्यसभा ना चल रही हो और जरूरी कोई कानून हो एक तरह से, तो राष्ट्रपति के द्वारा अध्यादेश लाया जाता है। और लेकिन क्या रहता है कि आगे इसे लोकसभा राज्यसभा में पारित करवाना होता है। लेकिन आप देखिए कि जितना एक कानून बनता है ना प्रक्रिया से, उसमें उतनी शक्ति होती है और उतनी ही शक्ति अध्यादेश में होती है। 2014 की संशोधित अधिनियम में प्रारूपण त्रुटि को सही करने के उद्देश्य से एनडीपीएस संशोधन अध्यादेश लाया गया था। प्रारूपण त्रुटि के तहत अधिनियम में अवैध गतिविधियों की परिभाषा बताने वाला क्लॉज नंबर बदल गया है और उसे सिलेक्शन के नंबर को नहीं बदला गया है, जिसे अवैध गतिविधियों को वित्त पोषित करने की सजा बताई गई थी।
और अधिनियम अधिनियम में सजा वाले सेक्शन में संशोधन किया गया और उसमें पुराने क्लॉज नंबर की जगह नया क्लॉज नंबर जोड़ा गया। इसके साथ ही यह संशोधन एक मई 2014 से प्रभावी माना जाएगा, जब वर्ष 2014 के संशोधन में प्रभावी हुए थे। याद रहे, जून 2021 में त्रिपुरा उच्च न्यायालय द्वारा इस विसंगति को चिन्हित भी किया गया था। फिर आपका उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय न्यायाधीश वेतन एवं सत्ता शर्त संशोधन अधिनियम 2021, उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय न्यायाधीश वेतन एवं सत्ता शर्त संशोधन विधेयक 2022 2021 को 8 दिसंबर 2021 को लोकसभा में और राज्यसभा में 13 दिसंबर दिसंबर 2021 को पारित हुआ था। 18 दिसंबर 2021 को राष्ट्रपति की सहमति मिल गई थी इस पर। और अधिनियम 2021 निम्नलिखित में संशोधन करता है। उच्च न्यायालय न्यायाधीश वेतन एवं सेवा शर्त अधिनियम उन्नीस सौ चौवन में, सर्वोच्च न्यायालय न्यायाधीश वेतन एवं सेवा शर्त अधिनियम उन्नीस सौ अंठावन में। उपयुक्त अधिनियम उन्नीस सौ चौवन अंठावन भारत के उच्च न्यायालयों और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन और वेतन और सेवा की शर्तों को विनियमित करते हैं। अधिनियम उन्नीस सौ चौवन अंठावन के अंतर्गत सर्वोच्च और उच्च न्यायालयों के सभी सेवानिवृत्त न्यायाधीशों, उनके परिवार के सदस्यों पेंशन या फैमिली पेंशन के हकदार होते हैं। इसके साथ ही उन्हें एक निर्दिष्ट पैमाने के अनुसार एक निश्चित आयु प्राप्त करने पर पेंशन या फैमिली पेंशन की अतिरिक्त राशि भी मिलती है। और आप देखेंगे कि और इस पैमाने पर पांच आयु वर्ग हैं, न्यूनतम अस्सी, पचासी, नब्बे, पंचानवे और सौ। और आयु के साथ अतिरिक्त राशि बढ़ती जाती है पेंशन या फैमिली पेंशन के बीस प्रतिशत से सौ प्रतिशत। संशोधन अधिनियम 2021 से स्पष्ट करता है कि व्यक्ति अतिरिक्त पेंशन या फैमिली पेंशन का उस माह की पहली तारीख से ही हकदार हो जाएगा जिस माह में वह संबंधित आयु वर्ग के अंतर्गत न्यूनतम आयु को पूर्ण कर रहा होगा। आगे है आगे है आपका बांध सुरक्षा अधिनियम 2021। बांध सुरक्षा विधेयक को लोकसभा से 2 अगस्त 2019 को और एवं 2 दिसंबर 2021 को राज्यसभा से पारित किया गया। और आप देखेंगे कि 13 दिसंबर 2021 को राष्ट्रपति की सहमति भी मिल गई इस पर और अधिनियम बन गया। बांध सुरक्षा अधिनियम देश के सभी बड़े बांधों की निगरानी, निरीक्षण, परिचालन, रखरखाव संबंधी पर्याप्त सुविधा प्रदान करेगा ताकि बांध के विफल होने से संबंधित आपदा को रोका जाए। और आप सभी जानते हैं कि जब बांध अवरुद्ध होता है, टूटता फूटता है, तो आपने देखा होगा कि गांव के गांव बह जाते हैं। और पुराने बांध होते हैं तो उनमें इस तरह की घटना होने की संख्या, दुर्घटना होने की संख्या बढ़ जाती है। तो उसी से अधिनियम में दो राष्ट्रीय निकायों और राष्ट्रीय यथा राष्ट्रीय बांध सुरक्षा समिति और राष्ट्रीय बांध सुरक्षा प्राधिकरण की स्थापना का प्रावधान शामिल है। केंद्रीय जल आयोग सी डब्ल्यू सी के अधीन केंद्रीय बांध सुरक्षा संगठन द्वारा जून 2019 में तैयार किए गए बड़े बांधों के राष्ट्रीय रजिस्टर 2019 के अनुसार भारत भारत 5745 बड़े बांधों निर्माणाधीन बांध शामिल के संचालन के साथ विश्व स्तर पर बांध स्वामित्व की दृष्टि से चीन और अमेरिका के बाद तीसरा व सबसे बड़ा देश है। और इनमें से अधिकतर बड़े बांध महाराष्ट्र तेईस सौ चौरानवे, मध्य प्रदेश नौ सौ छः, गुजरात छः सौ बत्तीस में है। और किसी विधि निरसन अधिनियम 2021 कृषि विधि निरसन विधेयक 2021 को 29 नवंबर 2021 को संसद द्वारा पारित किया गया और 30 नवंबर 2021 को राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त हुई और अधिनियम सितंबर 2020 में पारित तीन कृषि कानूनों को निरस्त करता है। एक बात और आप बताएं, रिवील करता है, रिपील करता है एक तरह से। और इस कृषि कानूनों को लेकर आप देखिए हमारे देश में एक बड़ा आंदोलन हुआ और आप देखिए कि उसमें बहुत सारे किसानों की जान भी चली गई, उसके बाद इसको वापसी लिया गया। और इसके देखिए कई अर्थशास्त्री फायदे भी गिनाते रहते हैं, कुछ इसके नुकसान भी गिनाते रहते हैं। और आप देखेंगे कि मुझे लगता है कोई नियम कानून बनाया जा रहा है और जिन लोगों के लिए बनाया जा रहा है उनसे सहमति पहले ही ले लेनी चाहिए। अगर पहले अगर ले ली जाती तो आप देखिए देश में इतना आंदोलन खड़ा ना होता और वापस लेने की जरूरत भी ना पड़ती। निरस्त किए गए तीन कानून निम्नलिखित थे: मूल आश्वासन और कृषि सेवाओं पर किसान सशक्तिकरण संरक्षण समझौता अधिनियम 2020, कृषि उपज व्यापार और वाणिज्य संवर्धन सुविधा अधिनियम 2020 इसमें शामिल है। और तीसरा इसमें था क्या, तीसरा भी तो था अनिवार्य वस्तुएं संशोधन अधिनियम 2020। और याद रहे जनवरी 2021 में सर्वोच्च न्यायालय ने तीनों कृषि कानून को लागू करने पर रोक भी लगा दी थी। केंद्रीय सतर्कता आयोग संशोधन अधिनियम 2021 को भी देख लीजिए। केंद्रीय सतर्कता आयोग संशोधन विधेयक 2021 को 9 दिसंबर 2021 को लोकसभा और 14 दिसंबर 2021 को राज्यसभा द्वारा पारित किया गया और 18 दिसंबर 2021 को राष्ट्रपति की सहमति मिल गई इस पर। 14 नवंबर 2021 से इस अधिनियम को लागू माना जाएगा और अधिनियम अध्यादेश 2021 का स्थान लेगा। और याद रहे नवीनतम अधिनियम केंद्रीय सतर्कता आयोग अधिनियम 2003 में संशोधन करता है। 2003 का अधिनियम भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन अठासी के अंतर्गत कथित तौर पर किए गए अपराधों की जांच हेतु केंद्रीय सतर्कता आयोग के गठन का प्रावधान किया करता था। संशोधन के तहत प्रवर्तन निदेशालय निदेशालय के निदेशक निदेशक के कार्यकाल को जनहित में एक बार में एक वर्ष तक बढ़ाने का प्रावधान किया गया है। इसे प्रारंभिक नियुक्ति से पाँच वर्षों की अवधि पूर्ण होने तक बढ़ाया जा सकता है। और दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना संशोधन अधिनियम 2021, दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना संशोधन विधेयक 2021 को लोकसभा द्वारा 9 दिसंबर 2021 को, 14 दिसंबर 2021 को राज्यसभा द्वारा पारित किया गया। 18 दिसंबर 2021 को राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त हुई। इस अधिनियम को चौदह नवंबर 2021 को लागू माना जाएगा। अधिनियम 2021 दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना संशोधन अध्यादेश 2021 का स्थान लेगा। और ये अधिनियम दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना अधिनियम 1946 में संशोधन करता है। अधिनियम 1946 के अंतर्गत निदेशक निदेशक का कार्यकाल न्यूनतम दो वर्ष है। नवीनतम संशोधन अधिनियम के अनुसार निदेशक का कार्यकाल नियुक्ति की प्रारंभिक तारीख से पाँच वर्ष पूर्ण होने तक एक बार में एक वर्ष तक बढ़ाया जा सकता है आगे। और याद रहे कि अधिनियम 1946 दिल्ली पुलिस दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना केंद्रीय जांच ब्यूरो के निदेशक की नियुक्ति का प्रावधान करता है और निदेशक की नियुक्ति केंद्र सरकार द्वारा की जाती है। इस नियुक्ति हेतु एक समिति सरकार को सुझाव देती है। समिति में निम्नलिखित सदस्य होते हैं। प्रधानमंत्री अध्यक्ष होते हैं, लोकसभा में विपक्ष का लोकसभा में विपक्ष का नेता होता है, भारत के मुख्य न्यायाधीश या फिर सीजीआई द्वारा नामित सर्वोच्च न्यायालय का एक न्यायाधीश भी इसमें शामिल होता है। पेटेंट संशोधन नियम 2021 केंद्र सरकार द्वारा पेटेंट अधिनियम दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस आया है ना, 1970 की धारा एक सौ उनसठ द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए पेटेंट नियम 2003 में संशोधन करते हुए पेटेंट संशोधन नियम पेटेंट रूल 2021 के को अधिसूचित किया है। यह संशोधन 21 सितंबर 2021 को से लागू हो गया है और नवीनतम संशोधन के माध्यम से केंद्र सरकार द्वारा सभी शैक्षणिक संस्थाओं हेतु पेटेंट फीस में 80 प्रतिशत तक की कटौती की गई है। इसका उद्देश्य नवाचार और नवीन प्रौद्योगिकी के विकास को प्रोत्साहन प्रदान करना है। और याद रहे, अभी तक लाभ सरकार के स्वामित्व वाले सभी मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थानों को भी ही उपलब्ध था। किसी शैक्षणिक संस्थान से आशय केंद्रीय, प्रांतीय या राज्य नियम नियमों द्वारा या फिर उसके अधीन स्थापित या निगमित विद्यालय विश्वविद्यालय से है। इसमें केंद्र, राज्य या केंद्र शासित क्षेत्रों द्वारा प्राधिकरण किसी प्राधिकरण द्वारा मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान शामिल होंगे। और विभिन्न प्रयासों के परिणाम स्वरूप पेटेंट की जांच में लगने वाला समय वर्ष 2015 के औसत बहत्तर महीनों से घटाकर वर्तमान में 12 से 30 महीने हो गया है, जो प्रौद्योगिकी क्षेत्र पर निर्भर करता है। पेटेंट आवेदनों के अंतिम निपटान का समय, जिसमें अब तक कुछ वर्ष लगते थे, भी पहले से घटकर अब औसतन आप देखेंगे 48 वर्ष महीने हो गया है। पेटेंट आवेदनों के अंतिम निपटान का समय वर्ष 2021 के अंत में कम होकर औसतन 24 से 30 महीने रह गया है। फिर ड्रोन नियम देख लीजिए 2021। मानव रहित विमान प्रणाली को आमतौर पर ड्रोन के रूप में जाना जाता है। 25 अगस्त 2021 को नागर विमानन मंत्रालय ने ड्रोन ड्रोन नियमावली 2021 को अधिसूचित किया गया। उल्लेखनीय है कि इसमें पूर्व मार्च 2021 में मंत्रालय द्वारा ड्रोन नियमावली 2021 प्रकाशित की गई थी, जिसमें स्टार्टअप्स, शिक्षाविदों और अन्य हितधारकों ने स्वाभाविक रूप से प्रतिबंधात्मक माना था, क्योंकि इससे तहत अधिक कागजी कार्यवाही के साथ साथ ड्रोन ड्रोन की प्रत्येक उड़ान हेतु प्रत्येक उड़ान हेतु आप देखेंगे कि कोई अनुमति प्राप्त करने की आवश्यकता थी, कई अनुमति प्राप्त करने की आवश्यकता थी। इसके अतिरिक्त मुक्त उड़ान हरित जोन की उपलब्धता भी बहुत कम थी। प्राप्त सुझाव के आधार पर केंद्र सरकार ने मार्च 2021 में प्रकाशित यूएएस नियम 2021 को रद्द कर उसके स्थान पर एक नई उदार ड्रोन नियमावली 2021 को लागू किया है। और नए उदार ड्रोन नियम 2021 के तहत अनेक अनुमोदन समाप्त कर दिए, जैसे विशिष्ट प्राधिकरण संख्या, विशिष्ट प्रोटोटाइप पहचान संख्या, विनिर्माण और उड़ान योग्यता का प्रमाण पत्र, छात्र रिमोट पायलट लाइसेंस, ड्रोन बंदरगाह प्राधिकरण। प्रपत्रों की संख्या 25 से घटाकर अब 5 और सत एवं सत बहत्तर प्रकार के शुल्कों की संख्या घटाकर 4 कर दी है। शुल्क की मात्रा को घटाकर नाममात्र स्तर पर कर दिया गया है, जिसका ड्रोन के आकार के साथ कोई संबंध नहीं है।
उदाहरण के लिए रिमोट पायलट लाइसेंस शुल्क जो बड़े ड्रोन हेतु तीन हज़ार रुपये था, उसे सभी श्रेणियों के ड्रोन के लिए हटाकर सौ रुपये कर दिया है और यह दस वर्षों तक वैध रहेगा। विभिन्न प्रकार के अनुमोदन प्राप्त करने हेतु व्यवसाय के अनुकूल सिंगल विंडो ऑनलाइन सिस्टम के रूप में डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म का निर्माण किया जाएगा। इससे मानव हस्तक्षेप न्यूनतम होगा और अधिकांश अनुमतियाँ स्वतः जनित होंगी। हरित क्षेत्रों में 400 फीट 120 मीटर तक और हवाई अड्डे की परिधि में से 8 से 12 किलोमीटर के बीच के क्षेत्र में 200 फीट या 60 मीटर की ऊर्ध्वाधर दूरी तक ड्रोन उड़ाने हेतु अनुमति की आवश्यकता नहीं है। हवाई अड्डे की परिधि से पीले क्षेत्र को 45 किलोमीटर से घटाकर 12 किलोमीटर तक कर दिया गया है। तो सभी सुरक्षा रखनी होगी। माइक्रो ड्रोन गैर व्यापारिक इस्तेमाल हेतु नैनो ड्रोन हेतु रिमोट पायलट लाइसेंस की आवश्यकता नहीं है। भारत में पंजीकृत विदेशी स्वामित्व वाली कंपनियों द्वारा ड्रोन संचालन पर कोई प्रतिबंध नहीं है। ड्रोन और ड्रोन के पुर्जों को आयात को विदेशी व्यापार महानिदेशालय द्वारा नियमित किया जाएगा। नियम के तहत ड्रोन कवरेज को 300 किलोग्राम से बढ़ाकर 500 किलोग्राम कर दिया और इसमें ड्रोन टैक्सी को भी शामिल किया गया है। नियमों के उल्लंघन हेतु अधिकतम जुर्माने की राशि को घटाकर एक लाख रुपए कर दिया है। भविष्य में no permission no take off, real time tracking beacon, geo fencing आदि जैसी सुरक्षा संरक्षा सुविधा को अधिसूचित किया गया है। इसके अनुपालन हेतु उद्योग को छह माह का समय दिया जाएगा। व्यापार अनुकूल नियम बनाने हेतु ड्रोन संवर्धन परिषद की स्थापना भी की जाएगी। अब हम बात करते हैं एक सौ पांचवा जो संविधान संशोधन अधिनियम है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो हम लोग देखेंगे एक सौ सत्ताईसवां संविधान संशोधन विधेयक 2021 10 अगस्त 2021 को लोकसभा द्वारा और 11 अगस्त 2021 को राज्यसभा द्वारा पारित किया गया। 18 अगस्त 2021 को राष्ट्रपति से मंजूरी मिलने के बाद इस विधेयक को 105वें संविधान संशोधन अधिनियम 2021 के रूप में अधिसूचित किया गया। अब आप लोग कहेंगे कि एक सौ सत्ताईसवां संविधान संशोधन विधेयक था और ये फिर एक सौ पाँचवें संविधान संशोधन अधिनियम के रूप में किस तरह से बदला, तो आप सभी जानते हैं कि ऐसा नहीं है कि हर विधेयक कोई प्रस्ताव राज्यसभा राज्यसभा लोकसभा में आ रहा है वो पास हो जाए। अभी तो ठीक है, जैसे वर्तमान में तो आप देखिए मोदी साहब के पास यानी कि भारतीय जनता पार्टी के पास बहुमत है लोकसभा में और राज्यसभा में वो व्यवस्था कर लेते हैं। लेकिन एक, एक ऐसा समय भी रहता है कि जब किसी के पास लोकसभा में बहुमत हो लेकिन राज्यसभा में बहुमत ना हो तो उस मामले में फंस जाता है। तो ये आप लोग याद रखिएगा। 19 अगस्त 2021 को 105वां संविधान संशोधन अधिनियम 2021 अधिसूचित किया गया। इसका उद्देश्य सामाजिक एवं शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों की पहचान करने की राज्यों की शक्ति को बहाल करता है करना है।
और याद रखिए, यह संशोधन संशोधन 5 मई 2021 के उच्चतम न्यायालय के निर्णय के प्रभाव को समाप्त करने हेतु आवश्यक था। और मई 2021 में उच्चतम न्यायालय के एक निर्णय के अनुसार 102वें संविधान संशोधन के लागू होने के पश्चात समुदाय को पिछड़ा वर्ग सूची में शामिल करने, बाहर करने की राज्य की शक्ति समाप्त हो गई थी। और याद रखिए, 102वें संविधान संशोधन अधिनियम 2018 के माध्यम से राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया था। और संवैधानिक दर्जा का कहने का मतलब होता है कि संविधान के किसी आर्टिकल में उसका वर्णन आपको देखने को मिलेगा। साथ ही यह, यह साथ ही यह अधिनियम सभी उद्देश्यों हेतु किसी भी राज्य केंद्र शासित क्षेत्र के लिए सामाजिक एवं शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों की सूची को अधिसूचित करने का अधिकार राष्ट्रपति को प्रदान करता है। हालाँकि नवीनतम संशोधन के माध्यम से यह प्रावधान भी किया गया है कि राष्ट्रपति केवल केंद्र सरकार के उद्देश्यों हेतु ही सामाजिक एवं शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों की सूची को अधिसूचित कर सकता है। यह केंद्रीय सूची है होगी जो केंद्र सरकार द्वारा तैयार की जाएगी। और नवीनतम संशोधन के अनुसार प्रत्येक राज्य केंद्र शासित क्षेत्र भी सामाजिक एवं शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों की सूची तैयार कर सकेंगे, जो केंद्रीय सूची से भिन्न हो सकेगी आपकी। और फिर आप देखेंगे राष्ट्रीय होम्योपैथी आयोग संशोधन अधिनियम 2021 और राष्ट्रीय होम्योपैथिक आयोग संशोधन विधेयक 2021 10 अगस्त 2021 को लोकसभा द्वारा और 11 अगस्त 2021 को राज्यसभा द्वारा पारित किया गया। और आप देखें कि 10 अगस्त 18 अगस्त 2021 को इसे राष्ट्रपति की सहमति भी मिल गई। किसकी? राष्ट्रपति साहब की सहमति मिल गई, क्योंकि उनकी भी सहमति जरूरी होती है। क्या होती है? जरूरी होती है। और इस अधिनियम का उद्देश्य राष्ट्रीय होम्योपैथिक आयोग के गठन 5 जुलाई 2021 तक होम्योपैथिक केंद्रीय परिषद संशोधन अध्यादेश 2021 के तहत गठित अधिशासी बोर्ड द्वारा किए गए कार्यों और लिए गए निर्णयों और दायित्वों को सुरक्षित बनाना है। और आप देखेंगे यह अधिनियम अधिनियम गुणवत्ता और सस्ती चिकित्सा शिक्षा तक पहुँच में सुधार करने वाली चिकित्सा शिक्षा प्रणाली प्रदान करने हेतु राष्ट्रीय होम्योपैथी आयोग अधिनियम 2020 में संशोधन करता है। 2020 के अधिनियम में ने होम्योपैथी केंद्रीय परिषद अधिनियम 1973 का स्थान लिया है। 1973 के अधिनियम के माध्यम से होम्योपैथिक शिक्षा और व्यवसाय को विनियमित करने हेतु केंद्रीय होम्योपैथी परिषद की स्थापना भी की गई और की गई थी। और आप देखेंगे कि 2020 के अधिनियम में होम्योपैथिक शिक्षा और व्यवसाय को विनियमित करने हेतु परिषद के स्थान पर एक राष्ट्रीय आयोग के गठन का भी प्रावधान किया गया था। राष्ट्रीय होम्योपैथी आयोग का गठन 5 जुलाई 2021 को किया गया और उसी दिन 1973 में अधिनियम के अधिनियम को निरस्त कर दिया गया था। 2021 का अधिनियम निर्दिष्ट करता है कि अधिशासी बोर्ड 1973 के अधिनियम के तहत द्वारा प्रयोग की जाने वाली सभी शक्तियों और कार्यों को 2020 के अधिनियम के तहत अधिनियम के तहत किया गया, किया माना जाएगा और यह लागू रहेगा। तो ये भी आप याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे सामान्य बीमा व्यवसाय राष्ट्रीयकरण संशोधन अधिनियम 2021 और इसमें अगर आप देखें तो सामान्य बीमा व्यवसाय राष्ट्रीयकरण संशोधन विधेयक 2021 2 अगस्त 2021 को लोकसभा में और 11 अगस्त 2021 को राज्यसभा में से पारित किया गया। 18 अगस्त 2021 को आप देखेंगे राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त होने के बाद अधिनियम बन गया और यह अधिनियम सामान्य बीमा व्यवसाय राष्ट्रीयकरण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर का स्थान लेगा। किसका? उन्नीस सौ बहत्तर का स्थान लेगा। और नवीनतम संशोधन के तहत वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर के अधिनियम के अंतर्गत विनियमित होने वाली सार्वजनिक क्षेत्र की बीमा कंपनियों में निजी क्षेत्र की भागीदारी बढ़ाने का प्रावधान है। और उन्नीस सौ बहत्तर के अधिनियम में निर्दिष्ट बीमा कंपनियों में केंद्र सरकार की शेयर होल्डिंग की सीमा कम से कम इक्यावन प्रतिशत होने का प्रावधान शामिल था। और नवीनतम अधिनियम इस प्रावधान को हटाता भी है। और नवीनतम अधिनियम सामान्य बीमा व्यवसाय की परिभाषा में परिवर्तन करते हुए बीमा अधिनियम उन्नीस सौ अड़तीस के अधिनियम में दी गई परिभाषा को भी संदर्भित संदर्भित करता है, जो कि अग्नि समुद्र विविध बीमा व्यवसाय के अतिरिक्त कैपिटल रिडेम्पशन और ए न्यूटी सर्टेन को सामान्य बीमा व्यवसाय में शामिल करता है। और आप देखेंगे नया अधिनियम निर्दिष्ट बीमा कंपनियों national insurance national insurance, new India insurance, oriental insurance और यूनाइटेड इंडिया इंश्योरेंस में निदेशकों की नियुक्ति और नीतिगत निर्णयों में सरकारी नियंत्रण को कम करता है। अधिनियम बीमाकर्ता कंपनी के निदेशक की जवाबदेही को भी सीमित करता है। फिर आप देखेंगे उत्तर प्रदेश जनसंख्या नियंत्रण विधेयक 2021। उत्तर प्रदेश राज्य विधि आयोग ने पंद्रह अगस्त पंद्रह अगस्त 2021 को प्रदेश सरकार को जनसंख्या नियंत्रण कानून को लेकर अपनी रिपोर्ट सौंपी। इसके साथ ही आयोग ने उत्तर प्रदेश जनसंख्या नियंत्रण स्थिरीकरण कल्याण विधेयक 2021 को का मसौदा भी सौंपा है। और याद रखिए, अपने मूल स्वर में विधेयक का यह मसौदा एक बच्चा नीति को प्रोत्साहित करता है और दो बच्चा नीति पर आधारित है। और इसमें उत्तर प्रदेश विधि आयोग ने प्रदेश की बढ़ती हुई जनसंख्या को नियंत्रित करने और उसे स्थिर बनाने रखने की संबंधी प्रावधान किया है। और विधेयक के मसौदे में यह प्रावधान किया गया किसी दंपत्ति के दो से ज़्यादा बच्चे होने पर उसे कई तरह की सुविधाओं से वंचित कर दिया जाएगा। और इस तरह के देखिए जो भी कानून आए हैं उसका कई बार विरोध भी किया गया है। और आप लोगों को बता देता हूँ, देखिए विरोध इसलिए किया जाता है, अब आप देखिए ज़बरदस्ती आप कोई कानून लाएंगे और लागू कर देंगे, लोगों से उनकी सुविधाएं छीन लेंगे। इससे अच्छा है कि आप लोग पढ़ाइए लोगों को, समझाइए, जागरूक करिए। तो मुझे लगता है कि ज़्यादा बड़ा बड़ा परिवार कोई नहीं रखना चाहता है, वो समय ख़त्म हो चुका है, समझ रहे हैं। लेकिन आप देखिए जैसे इसमें इन्हें आप लोगों को याद तो रखना ही होगा। राज्य सरकार की स्वास्थ्य योजनाओं से वंचित कर दिया जाएगा। राशन कार्ड में परिवार के अधिकतम चार सदस्यों की सीमा तय कर दी जाएगी। राज्य सरकार से विभिन्न पदों मदों में मिलने वाली सब्सिडी नहीं प्रदान की जाएगी। विदेश में सरकारी नौकरी में आवेदन पर रोक और नौकरी में रहते हुए दो से अधिक बच्चे होने पर प्रोन्नति से वंचित कर दिए जाने के जैसे प्रावधान भी शामिल हैं। याद रहे, इस कानून के मसौदे में दो से अधिक बच्चे होने पर पंचायती स्थानीय निकाय चुनाव लड़ने पर भी प्रतिबंध लगाया गया है, तो इसके बारे में याद रखिएगा। निक्षेप बीमा और प्रत्यय गारंटी नियम निगम संशोधन अधिनियम 2021 और निक्षेप बीमा एवं प्रत्यय गारंटी निगम विधेयक 2021 4 अगस्त 2021 को राज्यसभा और 9 अगस्त 2021 को लोकसभा द्वारा पारित किया गया। इसे 13 अगस्त 2000 2021 को राष्ट्रपति दो तेरह अगस्त 2021 को राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त हुई है। यह अधिनियम deposit insurance credit guarantee corporation अधिनियम 1961 में संशोधन करेगा और संशोधित अधिनियम 2021 बैंकों पर प्रतिबंध होने पर प्रतिबंध होने पर भी जमाकर्ताओं की उनकी अपनी धन तक आसानी आसान एवं समयबद्ध पहुंच पहुंच में सक्षम बनाता है। क्या करता है? सक्षम बनाता है, ये भी याद रखिएगा। और आप देखेंगे कि मॉर्ट मॉरेटोरियम जैसे प्रतिबंधों के कारण बैंकों द्वारा अपने दायित्वों को पूरा करने में अस्थायी रूप से असमर्थ होने पर जमाकर्ता निगम द्वारा अंतरिम भुगतान के माध्यम से जमा बीमा कवर की सीमा तक अपनी राशि का उपयोग कर सकता है। याद रहे डी आई सी जी सी अधिनियम 1961 के तहत बैंकों और वित्तीय संस्थानों के bank जमा और गारंटी क्रेडिट पर इंश्योरेंस देने हेतु कॉरपोरेशन की स्थापना की गई थी। नवीनतम अधिनियम में किसी भी bank के स्थगन की स्थिति में उसके ग्राहकों को 90 दिन के अंदर अपनी जमा राशि से अधिकतम पाँच लाख रुपए निकालने की सुविधा प्रदान की गई है। और वर्ष 2020 में सरकार द्वारा बीमा कवर एक लाख रुपए से बढ़ाकर पाँच लाख रुपए किया है, जो वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे से अपरिवर्तित रहा था। फिर आपका कराधान, क्या कराधान विधि संशोधन अधिनियम 2021, इसे भी देख लीजिए। कराधान विधि संशोधन विधेयक 2021 आठ छह अगस्त 2021 को लोकसभा में और 9 अगस्त 2021 को राज्यसभा में पारित किया गया है और 13 अगस्त 2021 को राष्ट्रपति की सहमति मिलने के बाद यह अधिनियम हो गया है। और यह अधिनियम आयकर अधिनियम 1961 और वित्तीय अधिनियम 2012 में संशोधन करता है। क्या करता है? संशोधन करता है। और 2012 के अधिनियम ने आयकर अधिनियम 1961 में संशोधन संशोधन किया था, था ताकि विदेशी कंपनी के शेयर की बिक्री से अर्जित आय पर पूर्वव्यापी रिट्रोस्पेक्टिव आधार पर कर देयता को लागू किया जा सके। और अधिनियम 2021 में प्रावधान है कि यदि लेन देन 28 मई 2012 से पहले किया गया हो तो भारतीय संपत्ति के किसी भी अप्रत्यक्ष हस्तांतरण के लिए कथित पूर्वव्यापी संशोधन के आधार पर भविष्य में किसी कर की मांग नहीं की जाएगी। और नवीनतम संशोधन का उद्देश्य कर संबंधी निश्चितता लाना है। साथ ही यह सुनिश्चित करना है कि निर्दिष्ट शर्तों को पूरा किए जाने जाने पर आयकर से जुड़ी लंबित कार्यवाही को वापस ले लिया जाए ले लिया जाएगा। फिर आपका अधिकरण सुधार अधिनियम 2021 है। भारत सरकार द्वारा अनुपयोगी अधिकरणों की समाप्ति एवं समरूप अधिकरणों का विलय करने हेतु वर्ष 2015 से प्रयास किया जा रहा है। और वित्तीय अधिनियम 2017 के माध्यम से सरकार ने सात अधिकरणों का उत्पादन कर दिया था। उसी कड़ी में अधिकरण सुधार अधिनियम 2021 लाया गया। और अधिकरण सुधार अधिनियम 2021 को लोकसभा द्वारा 3 अगस्त 2021 को, राज्यसभा द्वारा 9 अगस्त 2021 को परिभाषित किया है। और 13 अगस्त 2021 को इसे राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त हुई। और इस अधिनियम ने अप्रैल 2021 में जारी ऐसे ही एक अध्यादेश का स्थान ले लिया है।
क्या ले लिया है, एक दो तीन आर्टिकल अनुच्छेद 123 पढ़े हो आप लोग, उसे पढ़िएगा अध्यादेश के बारे में, ठीक है। अधिकरण कानून द्वारा स्थापित न्यायिक और अर्ध अर्ध न्यायिक संस्थान होते हैं जिन्हें कुछ खास विषयों के मामले में देखने के लिए बनाया जाता है। अधिनियम 2021 में विभिन्न अपीलीय अधिकरणों यथा फिल्म प्रमाणन प्रमाणन अपीलीय अधिकरण, विमान पतन अपीलीय अधिकरण, बौद्धिक संपदा अपीलीय बोर्ड, वनस्पति प्रजाति प्रजाति अपीलीय अधिकरण तथा अथॉरिटी फॉर एडवांस रूलिंग को समाप्त करने का प्रावधान शामिल है। अधिनियम 2021 में खोज सह चयन समिति की स्थापना का प्रावधान भी शामिल है, जो विभिन्न अधिकरणों के अध्यक्ष और सदस्यों के चयन करेगी। इस समिति की अध्यक्षता भारत के मुख्य न्यायाधीश या उनके द्वारा नामित उच्च न्यायालय के किसी न्यायाधीश द्वारा की जाएगी। और राज्य प्रशासनिक अधिकरणों हेतु पृथक खोज सह चयन समितियां होंगी। अधिनियम 2021 के अनुसार किसी अधिकरण के अध्यक्ष का कार्यकाल ये आप देखेंगे चार वर्ष या फिर सत्तर वर्ष की आयु करने तक, इसमें से जो भी पहले हो, चार साल हो फिर चाहे सत्तर साल हो, ठीक है। और चार साल सत्तर साल कहने का मतलब होता है कि मान लीजिए आपकी उम्र अगर देखिए क्या है, अगर आप देखिए कि आपकी उम्र अड़सठ साल है और आपकी नियुक्ति होती है तो आप देखेंगे दो साल में ही आप लोग क्या हो जाएंगे, सत्तर के हो जाएंगे और आपको पद छोड़ना पड़ेगा। लेकिन अगर आपकी उम्र साठ साल है तो आप आराम से चार साल कर सकते हैं, ठीक है, तब चार साल उसे एवज में रहेगा जो भी पहले हो, ठीक है। फिर आप देखेंगे राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र और निकट निकटवर्ती क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग अधिनियम 2021 और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एनसीआर और निकटवर्ती क्षेत्रों में वायु की गुणवत्ता लंबे समय से चिंता का विषय बनी है। और आप देखते हैं कभी कभी ऐसा समय भी रहता है कि सांस लेना भी दुश्वार हो जाता है। एनसीआर तथा निकटवर्ती क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता प्रबंधन के लिए आयोग गठन के उद्देश्य से अक्टूबर 2020 में अध्यादेश लाया गया और यह अधिनियम इस अध्यादेश को प्रतिस्थापित करता है। और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र तथा निकटवर्ती क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग विधेयक 2021 4 अगस्त 2021 को लोकसभा में और 5 अगस्त 2021 को राज्यसभा द्वारा पारित किया गया और 12 अगस्त 2021 को राष्ट्रपति की सहमति के साथ ही यह अधिनियम बन गया। यह अधिनियम राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एनसीआर तथा निकटवर्ती क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता से संबंधित समस्याओं के बेहतर समन्वय, अनुसंधान, उन्हें पहचानने और उनका समाधान निकालने के लिए आयोग के गठन का प्रावधान भी करता है। निकटवर्ती क्षेत्रों में हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश का क्षेत्र और दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी एनसीआर क्षेत्र भी शामिल है। और इस अधिनियम के माध्यम से वर्ष उन्नीस में एनसीआर में स्थापित पर्यावरण प्रदूषण रोकथाम तथा नियंत्रण प्राधिकरण को भंग कर दिया गया। और इस अधिनियम के प्रावधानों या आयोग के आदेशों अथवा निर्देशों का उल्लंघन करने पर पाँच वर्ष तक की कैद, एक करोड़ रुपए तक और जुर्माना या दोनों हो सकता है। और इस अधिनियम में किसानों को इस जुर्माने के दायरे से बाहर रखा गया है। आयोग पराली जला जलने से होने वाले प्रदूषण पर केंद्र द्वारा निर्दिष्ट पर्यावरणीय मुआवजा के अनुसार किसानों से मुआवजा वसूल सकती है।
और इसका भी विरोध किया गया था, आपने देखा होगा। आयोग के सभी आदेशों के खिलाफ अपील की सुनवाई राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण द्वारा की जाएगी। फिर आपका प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन संशोधन नियम 2021, 12 अगस्त 2021 को भारत सरकार के पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन संशोधन नियम 2021 को अधिसूचित कर दिया है। और नियम 2021 प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन नियम 2016 में संशोधन का प्रस्ताव करता है। और आप देखेंगे इस नियम के तहत वर्ष 2022 तक कम उपयोगिता वाली चिन्हित एकल प्रयोग प्लास्टिक वस्तुओं के प्रयोग को चरणबद्ध रूप से समाप्त करने का प्रावधान शामिल है। 1 जुलाई 2022 को पॉलीस्टीरीन विस्तारित पॉलीस्टीरीन समेत विभिन्न एकल उपयोग वाली प्लास्टिक वस्तुओं के निर्माण, आयात, भंडारण, वितरण, बिक्री, उपयोग को प्रतिबंधित किया जाएगा। और 30 सितंबर 2021 से हल्के वजन वाले प्लास्टिक कैरी बैग की मोटाई 50 माइक्रोन से बढ़ाकर 75 माइक्रोन और आप देखेंगे 31 दिसंबर 2022 से 120 माइक्रोन तक कर दी गई, और ताकि इसके पुनर्उपयोग की अनुमति देकर कचरे की उत्पत्ति को रोका जा सके। फिर आप देखेंगे भारतीय विमानपत्तन आर्थिक विनियामक प्राधिकरण संशोधन अधिनियम 2021, भारतीय विमानपत्तन आर्थिक विनियामक प्राधिकरण संशोधन विधेयक 2021 29 जुलाई 2021 को लोकसभा द्वारा और 4 अगस्त 2021 को राज्यसभा द्वारा ये पारित कर दिया गया और 12 अगस्त 2021 को राष्ट्रपति की सहमति इस पर मिल गई। वर्ष 2021 का अधिनियम भारतीय विमानपत्तन आर्थिक विनियामक प्राधिकरण अधिनियम 2008 में संशोधन करता है और अधिनियम 2008 के माध्यम से भारतीय विमानपत्तन आर्थिक विनियामक प्राधिकरण की स्थापना भी की गई है थी। और अधिनियम 2008 में ऐसे विमानपत्तन को प्रमुख विमानपत्तन के रूप में निर्दिष्ट करने का प्रावधान शामिल था, जिसका वार्षिक यात्री ट्रैफिक न्यूनतम 35 लाख हो। साथ ही केंद्र सरकार किसी भी हवाई अड्डे को एक अधिसूचना द्वारा प्रमुख हवाई अड्डे के रूप में नामित कर सकती है। अधिनियम 2021 के तहत केंद्र सरकार विमानपत्तनों को समूहबद्ध कर ऐसे किसी समूह को प्रमुख विमानपत्तन के रूप में अधिसूचित कर सकती है। और आप देखेंगे प्रमुख हवाई अड्डों की परिभाषा में संशोधन करके हवाई अड्डों के एक समूह के लिए टैरिफ निर्धारक निर्धारण हेतु भारतीय विमानपत्तन आर्थिक विनियामक प्राधिकरण को सक्षम बनाया गया है। फिर आपका आवश्यक रक्षा सेवा अधिनियम 2021, इसके बारे में जान लीजिए। आवश्यक रक्षा सेवा विधेयक 2021 को 3 अगस्त 2021 को लोकसभा में और 5 अगस्त 2021 को राज्यसभा द्वारा पारित किया गया है। इसे 11 अगस्त 2021 को राष्ट्रपति की सहमति मिल गई। यह अधिनियम जून 2021 की को जारी किए गए अध्यादेश का स्थान लेगा। अधिनियम के तहत केंद्र सरकार भारत की संप्रभुता और एकता और किसी राज्य की सुरक्षा, सार्वजनिक व्यवस्था, जनता शालीनता या नैतिकता के हित के लिए जरूरी होने पर आवश्यक रक्षा सेवाओं से जुड़ी इकाइयों में हड़ताल, तालाबंदी, छंटनी पर प्रतिबंध लगाने का आदेश जारी कर सकती है और प्रतिबंध छह माह तक लागू रहेंगे एवं छह माह के लिए और बढ़ाए जा सकेंगे। प्रतिबंध का आदेश जारी होने के बाद या उसके पहले शुरू की गई हड़ताल और तालाबंदी अवैध होगी। अधिनियम के तहत गैर कानूनी तालाबंदी या छंटनियों के जरिए प्रतिबंध के आदेश का उल्लंघन करने पर वालों पर एक वर्ष तक की कैद और साथ में दस हजार रुपये की जुर्माना या दोनों प्रावधान हो सकते हैं।
इसके साथ ही आप देखेंगे कि अवैध हड़तालों के लिए भड़काने, उकसाने या जारी रखने या ऐसे उद्देश्यों हेतु धन मुहैया करने वालों लोगों को दो वर्ष तक की कैद की सजा या पंद्रह हजार रुपये जुर्माना या दोनों सजाएं या इसके अतिरिक्त ऐसे कर्मचारियों के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई करने का भी प्रावधान है। इस अधिनियम के तहत सभी अपराध संज्ञेय और गैर जमानती होंगे। यह अधिनियम औद्योगिक विवाद अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस में संशोधन करता है और जिसे आवश्यक रक्षा सेवाओं को लोक उपयोगी सेवाएं शामिल किया जा सके। अगला है आपका शोधन अक्षमता दिवाला संशोधन अधिनियम 2021 और इसमें आप देखेंगे कि देश में कोविड नाइन्टीन महामारी के चलते लगाए लॉक गए लॉकडाउन का सर्वाधिक दुष्प्रभाव एमएसएमई इकाइयों पर पड़ा है और एमएसएमई उद्यमियों पर बढ़ते कर्ज और उनकी इकाइयों के बंद होने से उनके दिवालिया होने का खतरा मंडराने लगा और उपयुक्त संज्ञान में लेकर मार्च 2021 में भारतीय दिवाला एवं शोधन अक्षमता बोर्ड के अध्यक्ष एम एस साहू की अध्यक्षता में गठित इन इंसॉल्वेंसी इंसॉल्वेंसी लॉ कमेटी ने इंसॉल्वेंसी और एंड Bank बैंक्रप्सी संहिता 2016 की मूल संरचना के अंदर एक प्री पैकेज ढांचे की सिफारिश की थी और देश में कारोबारी वातावरण को सुगम बनाने के उद्देश्य से लाया गया शोधन अक्षमता दिवाला संहिता संशोधन विधेयक 2021 28 जुलाई 2021 को लोकसभा में और 3 अगस्त 2021 को राज्यसभा द्वारा पारित किया गया। तो ये भी याद रखिएगा। और इसे 11 अगस्त 2021 को राष्ट्रपति की स्वीकृति प्राप्त हुई। यह अधिनियम 4 अप्रैल 2021 की कुप्रख्यात संशोधन शोधन अक्षमता दिवाला संहिता संशोधन अध्यादेश का स्थान लेगा। यह अधिनियम शोधन अक्षमता और दिवाला संहिता 2016 में संशोधन भी करता है और इस संशोधन अधिनियम के तहत सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योगों को तनावग्रस्त होने की स्थिति में एक व्यक्ति आप देखिए विकसित दिवाला समाधान प्रक्रिया की सुविधा दी जाएगी और जिसे pre packaged insolvency resolution process कहा जाता है। कम से कम एक लाख रुपए का डिफॉल्ट होने की स्थिति में pre packaged insolvency resolution process शुरू करने के लिए आवेदन किया जा सकता है। केंद्र सरकार न्यूनतम डिफॉल्ट की सीमा को अधिसूचना के छह माह के माध्यम से बढ़ाकर एक करोड़ रुपए तक कर सकती है। फिर आप देखेंगे नारियल विकास बोर्ड संशोधन अधिनियम 2021 आया था। नारियल विकास बोर्ड संशोधन विधेयक 2021 ये 30 जुलाई 2021 को राज्यसभा द्वारा और 4 अगस्त 2021 को लोकसभा द्वारा पारित किया गया। 7 अगस्त 2021 को राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त हुई और यह अधिनियम नारियल विकास बोर्ड अधिनियम उन्नीस में संशोधन करता है। नारियल उद्योग के विकास हेतु नारियल विकास बोर्ड की स्थापना की गई थी और अधिनियम 2021 नारियल विकास बोर्ड के प्रबंध प्रबंधन और प्रशासन में सुधार के उद्देश्य से संरचना में संशोधन करता है। और अधिनियम 2021 के अनुसार नारियल विकास बोर्ड भारत के भारत के नारियल भारत की नारियल बाहर नारियल और उसके उत्पादों के विपणन में सुधार के उपायों की सिफारिश भी कर सकता है। अधिनियम उन्नीस सौ उन्यासी के अनुसार बोर्ड उन क्षेत्रों में संचालित योजनाओं के वित्तीयन हेतु सिफारिश करता है जहां नारियल उत्पादन बड़े पैमाने पर होता है, जबकि अधिनियम 2021 में ऐसी वित्तीय सुविधा को सभी नारियल उत्पादक राज्यों तक विस्तारित करने का प्रावधान किया गया है। अधिनियम 2021 द्वारा बोर्ड का अध्यक्ष जो मुख्य कार्यपालक अधिकारी के रूप में कार्य करता है, उस पद अध्यक्ष को नवीनतम संशोधन के माध्यम से गैर कार्यकारी बना दिया गया। और अधिनियम 2021 के तहत मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ के का पद अलग पद गठित किया गया। और आप देखेंगे उन्नीस सौ उन्यासी में के अधिनियम के तहत केरल, तमिलनाडु और कर्नाटक राज्यों के प्रतिनिधि बोर्ड में शामिल हो, होते थे। अधिनियम 2021 के अनुसार चौथे राज्य के तौर पर बोर्ड में आंध्र प्रदेश के प्रतिनिधि को शामिल किया गया। नारियल उत्पादकों के प्रतिनिधि के तौर पर केरल, तमिलनाडु और कर्नाटक के प्रतिनिधियों के अलावा अब आंध्र प्रदेश और गुजरात के नारियल उत्पादकों के प्रतिनिधि भी बोर्ड में शामिल होंगे। और फिर आप देखेंगे कि आपका क्या रहता है, तो ये आपका रहा है क्या विधिक परिदृश्य, जो हज़ार दो हज़ार इक्कीस और बाईस के समय जो भी घटनाएं हुई उनके बारे में हम लोगों ने विस्तार से पढ़ा है। ठीक है, अगली क्लास में हम लोग बात करेंगे, एक सेपरेट क्लास रहेगी अगली भी, और उसमें हम लोग जो अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य है ना, अंतर्राष्ट्रीय संबंध हो, अंतर्राष्ट्रीय प्रकरण हो, अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हो या अंतर्राष्ट्रीय चुनाव एवं सत्ता परिवर्तन हो, अंतर्राष्ट्रीय आपदाएं हो, उन पर हम लोग विस्तार से बात कर लेंगे। आपके कोई सवाल हो तो आप लोग ज़रूर बताइएगा उनमें उन्हें, और कोई सुझाव हो तो उन्हें भी आप लोग बताइएगा, उन पर भी हम लोग चर्चा करेंगे, उन्हें भी देखेंगे। ठीक है।